नमस्कार, मैं हूं राजेश। बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस खास बातचीत में और मुद्दा में। जी हाँ, क्या नरेंद्र मोदी का मैजिक या जादू अब भी कायम है? दो राज्यों के चुनावी नतीजे तो यही कह रहे हैं, लेकिन सवाल उठता है कि नरेंद्र मोदी के खिलाफ एक विपक्षी मोर्चा भी बनने की तैयारी में है और वो अपने को सेकुलरवादी राजनीति की तरफ बताता है, उसकी वकालत करता है। जी हाँ, क्या है ये मोर्चा, कितना अवसरवादी है, सेकुलरवादी है, तमाम सारे और मसले हैं जिस पे हमारे साथ बातचीत करने के लिए jdu के वरिष्ठ सांसद और पार्लियामेंट और संसद में हमेशा मुखर रहने वाले नेता K. C. Tyagi जी हैं। त्यागी जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस खास बातचीत में।
धन्यवाद।
सबसे बड़ी बात है कि आपने जो देखा कि राज्यों के लगातार चुनाव जो हो रहे हैं उसमें विधानसभा चुनाव के नतीजे जो हैं वो मोदी जी के, नरेंद्र मोदी के पक्ष में आ रहे हैं और अमित शाह जी को मैन ऑफ the series कहा जा रहा है कि भाई मैच का जो सीरीज मैच जो चल रहा है उसके वो मैन ऑफ the match हैं, एक तरह से कहा जा रहा है। तो आपको क्या लगता है कि ऐसे में वो जादू, वो जलवा अब भी कायम है और आप लोग एक विपक्षी मोर्चा बनाने की तैयारी कर रहे हैं?
देखिए, ऑस्ट्रेलिया की टीम जो है वो बांग्लादेश की टीम से मैच खेलने के बाद अगर अपने आप को विश्व विजेता मानती है तो फिर मुझे बांग्लादेश की दुर्बलता पे नहीं बल्कि ऑस्ट्रेलिया की टीम की बुद्धि पे मुझे अफसोस होता है। ये सही है कि उन्होंने इन दोनों राज्यों में भी चुनाव जीते हैं और जिसे हम Modi magic या मोदी जादू कह रहे हैं वो है, लेकिन अपने ढलान की तरफ। पिछले लोकसभा चुनाव में झारखंड में लगभग 60 विधानसभा क्षेत्रों में भारतीय जनता पार्टी को विजय प्राप्त हुई थी, जो घटकर के अब 38 रह गई। तो जादू तो है लेकिन जादू उतार पे है। इस तरह से ही जम्मू कश्मीर में लगभग 28 विधानसभा क्षेत्रों में लीड थी भारतीय जनता पार्टी की, जो घट कर के 24 पे रह गई है। तो जादू तो है लेकिन ढलान पर है। और दूसरा ये है कि जो लोकसभा चुनाव में कांग्रेस की पराजय का दौर चला था वो भी थमने का नाम नहीं ले रहा है। और राष्ट्रीय स्तर पर कांग्रेस पार्टी ही मुख्य मुकाबले में थी। अगर झारखंड में कांग्रेस पार्टी ने जेएमएम के साथ गठबंधन को अगर ना तोड़ा होता तो झारखंड में आज गैर भाजपाई सरकार होती। तो जो सत्ता में अकेले रहने का सुख और घमंड कांग्रेस पार्टी का है, उसको अब ये सोचना होगा कि वो दिन अब चले गए हैं अकेले राज करने के। और मैं आपके माध्यम से कांग्रेस समेत सभी गैर भाजपा दलों को नसीहत देना चाहता हूँ, आगाह करना चाहता हूँ, आने वाले समय में जैसे किसी ज़माने में कांग्रेस पार्टी से लड़ने के लिए कारगर विपक्षी एकता की आवश्यकता होती थी, ऐसे ही भारतीय जनता पार्टी की बढ़त को अगर रोकना है तो सभी गैर भाजपाई दलों को एक होना पड़ेगा, वरना अलग अलग लड़के, अकेले लड़के, अकेले राज करने की चाह में
सब लोग बर्बाद हो जाएंगे, नुकसान होगा।
सबका नुकसान हो जाएगा।
तो क्या लगता है आपको कि जो आप मोर्चा बनाने की तैयारी कर रहे हैं, ये एक तरह से ये मोर्चा क्या ये शक्ल ले पाएगा जो नरेंद्र मोदी का अश्वमेध का घोड़ा है उसको रोक पाएगा?
देखिए, ये मोर्चा नहीं है, ये जनता दल परिवार के जो छिटके हुए घटक दल हैं, ये उनको इकट्ठा करने का प्रयास है। हम समाजवादी पार्टी, जनता दल सेकुलर, राष्ट्रीय जनता दल, समाजवादी जनता पार्टी और इंडियन नेशनल लोकदल कुछ समय पहले एक ही दल में थे। हमारी एक ही विचारधारा थी, हमारा एक ही सिद्धांत था, हमारा एक ही कार्यक्रम था, हमारा एक ही नेता था। बगैर किसी वैचारिक मतभेद के व्यक्तिगत अहंकारों को लेकर के हम अलग हुए और धीरे धीरे हम भी मार्जिनलाइज्ड होने की तरफ हैं।
बिल्कुल
इसलिए एक सुझाव आया है कि क्यों ना सब मिलकर के पुनः एक दल का निर्माण करें। ये नरेंद्र मोदी जी के खिलाफ नहीं, ये अपने परिवार को इकट्ठा करने की दिशा में कारगर कदम।
कारगर कदम है। तो क्या ये माना जाए कि ये जो कारगर कदम अभी है, ये 1977 का एक मॉडल जो था उस समय, उसी मॉडल को आप 2015 में लागू करना चाहते हैं, क्या ये संभव होगा कि उन्नीस सौ सतहत्तर का मॉडल 2015 में
नहीं, किसी मॉडल की किसी मॉडल की किसी दौर में पुनरावृत्ति नहीं होती है। सतहत्तर वाले मॉडल में भारतीय जनसंघ, जो आज की भारतीय जनता पार्टी, वो भी इसका हिस्सा थी। 89 में जनता दल धुरी था और बीजेपी सहायक पार्टी थी। फिर बीजेपी की बढ़त हुई तो जनता दल बीजेपी का सहायक हो गया और बीजेपी बड़ी पार्टी हो गई। और आज स्थिति यह है कि भारतीय जनता पार्टी की काफ़ी बढ़त हो गई है और उससे लड़ने में जनता दल अकेला है, इसलिए परिवार की एकता की आवश्यकता पड़ी है।
पड़ी है? कल को तो ये भी हो सकती है कि कांग्रेस की भी आवश्यकता जनता दल को पड़े किसी राज्य में चुनाव के लिए, तो उस हालत में क्या कांग्रेस को इस मोर्चा का पार्ट बनाया जाएगा?
देखिए, मुझको डॉक्टर लोहिया के दिनों की याद है जब लोकसभा से लेकर देश की लगभग सभी विधानसभाओं में उनका बहुमत था।
और सारी विधानसभाओं में उन्हीं का राज था। उस समय डॉक्टर लोहिया ने सीपीएम से लेकर के जनसंघ तक वैचारिक मतैक्य को दूर करके एक व्यापक एकता विपक्ष की बनाई थी। तो जनता दल उस विपक्ष की व्यापक एकता की धुरी बने, एक तरफ क्षेत्रीय दल हो, एक तरफ कांग्रेस पार्टी हो, तब ही भारतीय जनता पार्टी का मुकाबला किया जा सकता है। और इसमें वामपंथी दलों का सहयोग अति आवश्यक।
देखिए, वामपंथी दलों के पास आज के दिन में नंबर नहीं है।
कार्यकर्ता हैं, विचार है, और उनके पास भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में जो नई आर्थिक नीतियां हैं, अंधाधुंध निवेश है, अंधाधुंध प्राइवेटाइजेशन है, उसके विरुद्ध लड़ने का उन पे औजार भी है, विचार भी।
तो पश्चिम बंगाल की अगर हम बात करें तो वहाँ वामपंथी दल भी है और ममता बनर्जी की तृणमूल कांग्रेस भी है। तो आप किसे प्रेफर करेंगे कि अगला जो मोर्चा बने?
दोनों हम चाहें कि दोनों मिलकर के लड़ें।
आप चाहेंगे, लेकिन बाघ और बकरी को एक घाट में पानी तो पिला नहीं सकते हैं।
ऐसा है कि जब प्राकृतिक प्रकोप होता है तो बाघ और बकरी एक ही फ्रंट पे अपनी जान बचाने के लिए आ जाते हैं, और भारतीय जनता पार्टी की जो बढ़त है उसी प्राकृतिक प्रकोप की तरह से है।
अगर हम दक्षिण भारत की बात करें तो वहाँ डीएमके और एआईडीएमके है, आप किसे प्रेफर करेंगे उसमें?
देखिए, वहाँ पर भी अम्मा का और कलिंगर का दोनों का जादू धीरे धीरे समाप्त हो रहा है। भ्रष्टाचार के मामलों को लेकर के, उनकी उम्र को लेकर के, ढलान की वजह से, और वहाँ भी भारतीय जनता पार्टी अब क्लेम कर रही है कि हम बड़ी पार्टी के रूप में एमर्ज होंगे। मेरा यकीन नहीं, पक्का विश्वास है, एक दिन जैसे पुराना द्रविड़ मूवमेंट था, फिर एक बार फिर ये मूवमेंट इकट्ठा होगा, वरना वहाँ भी भाजपा अपनी जड़ें जमाने में कामयाब हो जाएगी।
त्यागी जी, हम आपको थोड़ी देर के लिए बस रोकना चाहेंगे क्योंकि अब वक्त हो चला है एक छोटे से ब्रेक का, बने रहिए हमारे साथ क्योंकि आगे भी ये बातचीत त्यागी जी से हमारी जारी रहेगी।